हाई प्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आप सभी लोग को मेरा प्यार बेर नमस्कार आप देख रहे हैं All About World आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे सुप्रीम पोस्ट लोड्स फार फ्लोर आप डिफ्रेंट टाइप बिल्डिंग्स कि हम फ्लोर के उपर कितना लोड दे सकते हैं डिफ्रेंट टाइप बिल्डिंग में तो इसके बारे में आज हम कुछ टेक्निकल चीज़ें सीखेंगे ये कस्ट्रेक्शन से रिलेटेड जितने भी लोग काम करते हैं कस्ट्रेक्शन में उनके लिए काफी important question है तो आपसे request है video को end तक देखिए तो पहला column हमारा है number का दूसरा हमारा है type of building तीसरा हमारा है minimum 1 cube land dead load on the floor तो इसमें हमारा type of building आईगी तो पहला हमारा है residential building दूसरा हमारा है hospital rooms तीसरा हमारा है hotel rooms residential building हो hospital rooms हो या hotel rooms हो उस पे जो floor पे dead load आता है 1200 kg per meter square 1200 kg per meter square दूसरा हमारा है offices buildings, church, school buildings, art galleries, staircase in residential buildings, retail shops अगर इस type की building है आपकी तो 400 kg per meter square तीसरा हमारा है public buildings, assembly halls, dance halls, theatres, cinemas, restaurants, gymnasia, stair in public buildings, cafes and light workshop अगर इस type की building है उस पे हमारा dead load कितना आएगा 500 kg per meter square यहां तक हमारा complete हो गया उसके बाद हमारा चौता आता है heavy workshop, printing presses and factories आपका heavy workshop हो, printing presses हो या factories हो उसके floor पे जो dead load आएगा वो आएगा 700 kg per meter square यह kg per meter square में dead load मैं बता रहा हो आपको पांचमा हमारा है warehouses, book store, stationary store and heavy garage इस type का अगर आपका building हो इस ट्रेक्चर हो तो उस पे आएगा 1000 kg per meter square तो आज की वीडियो में हम लोगों ने सीखा supreme post loads for floor of different type building कि हम अतिभारिद load floor पे कितना दे सकते हैं इसके बारे में इस वीडियो में हमने जाना और minimum equivalent dead load on floor बराबर floor पे कितना load दे सकते हैं 200 kg per meter square इस type की building में और 400 kg per meter square इस type की building अगर हो 500 kg अगर इस type की building हो उसमें 500 kg और इस type की building हो उसमें 700 kg और इस type की building हो उसमें 1000 kg per meter square तो अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब करिए मैं कस्ट्रेक्शन से रिटेड वीडियो डालता रहता हूं टेक्निकल चीज़े डालता रहता हूं ड्राइंग सोगर बना के डालता रहता हूँ अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा अगर मेरी चैनल पर नहीं है तो सब्क्राइब करिएगा धन्यवाद